नमस्कार आप सभी को। time and work का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है work andwages. अगर आपको workandwages के सवालों में प्रॉब्लम होती है, कंफ्यूजन होती है, तो इस वीडियो को अगर आप एंड तक देखते हैं तो ये कंफ्यूजन जड़ से खत्म कर देंगे। सारे टाइप के सवाल workandwages में जितने भी टाइप के बन सकते हैं वो सब हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे कॉन्सेप्ट के साथ। तो चलिए पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं। बहुत सारे लोगों को ये कंफ्यूजन होता है, एक मिसकंसेप्शन होता है कि जो वेजेस है, जो पैसा है, वो एफिशिएंसी के रेशियो में डिवाइड होता है, पर ऐसा नहीं है, हर केस में ऐसा नहीं होगा। देखो, जो भी आपका अमाउंट डिस्ट्रीब्यूट होगा ना, वो हमेशा वर्क के प्रोपोर्शनल होगा। जितना काम आपने किया उसके प्रोपोर्शनल ही आपको अमाउंट मिलेगा। ये एक बेसिक रूल है जो आप याद रखिए। हम ये जानते हैं कि time and work का जो बेसिक कॉन्सेप्ट होता है वो होता है work equals to capacity into time, है ना। पर्सन जो काम करता है वो हम कैसे निकालते हैं, कैपेसिटी उस पर्सन की, यानी पर डे वर्क या per hour work into time, ठीक है। तो जैसे एक एग्जांपल आप लीजिए यहाँ पर कि सपोज कीजिए कि ए किसी काम को टेन डेज में पूरा कर सकता है और बी उसी काम को फिफ्टीन डेज में पूरा कर सकता है। अगर दोनों ने मिलकर ये पूरा काम कंप्लीट किया तो इनको जो पैसा है वो किस रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा। मैं ये कह रहा हूं कि सपोज दोनों को मिलकर एक हजार रुपए मिला तो किसको कितना कितना मिलेगा, ए को कितना मिलेगा और बी को कितना मिलेगा। अगर ये दोनों मिलकर काम को पूरा करते हैं, तो अगर ये दोनों एंड टू एंड मिलकर काम को पूरा कर रहे हैं तो उस केस में जो पैसा है वो इनकी एफिशिएंसी के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा, है ना। तो इनकी एफिशिएंसी का रेशियो क्या होगा, देखो इनके टाइम का रेशियो है टेन इज टू फिफ्टीन, तो यानी टू इज टू थ्री, राइट। तो इनकी एफिशिएंसी का रेशियो क्या होगा, थ्री इज टू टू, है ना। तो ये पैसा जो है इनको थ्री इज टू टू के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा, मतलब ए को मिलेगा छह सौ रुपए और बी को मिलेगा चार सौ रुपए। चार सौ एक हजार को हमने थ्री इज टू टू के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट किया। ऐसा क्यों हुआ ये समझिए। देखो बेसिक रूल तो हमारा ये था, आप कह रहे थे कि सर अमाउंट तो वर्क के प्रोपोर्शनल होता है, आपने तो एफिशिएंसी के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। देखो ऐसा मैंने इसीलिए किया क्योंकि अगर आप यहाँ पर थोड़ा गौर फरमाएं तो आप वर्क को अज्यूम कर सकते हो तीस यूनिट, राइट, इन दोनों का एलसीएम। तो ए की कैपेसिटी कितनी हो जाती है यहाँ पर थर्टी बाई टेन यानी कि थ्री, और बी की कैपेसिटी थर्टी बाई फिफ्टीन यानी कि two units per day. A एक दिन में तीन यूनिट करता है और बी एक दिन में दो यूनिट करता है। तो दोनों मिलकर काम को कितने दिन में पूरा करते हैं, तीस अपॉन तीन प्लस दो यानी पांच, यानी छह दिन में ये काम पूरा कर लेंगे। यानी ए ने भी छह दिन काम किया और बी ने भी छह दिन काम किया, दोनों ने मिलकर छह दिन में पूरा किया ना। तो हम ये कह सकते हैं कि ए ने काम कितना किया, work done by A and work done by B कितना कितना हुआ। तो भाई ए ने छह दिन में किया तीन इंटू छह, और बी एक दिन में दो यूनिट करता है तो छह दिन में कितना करेगा? दो इंटू छह। तो आप देख पा रहे हो अट्ठारह यूनिट और बारह यूनिट, कुल मिलाकर कितना हो गया? तीस यूनिट। तो यहाँ पर सिक्स से जो सिक्स है वो कैंसिल हो गया, क्योंकि दोनों ने इक्वल टाइम के लिए काम किया है, इसीलिए जो रेशियो आया वर्क डन का वो एफिशिएंसी के रेशियो के बराबर आ गया, because time से टाइम कैंसिल हो गया, राइट। तो अगर दोनों मिलकर काम कर रहे हैं एंड टू एंड, तो हम जो पैसा है उनकी एफिशिएंसी के रेशियो में आराम से डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। हमें यह निकालने की जरूरत नहीं कि किसने कितना काम किया। वहीं पर अगर हमसे ऐसे कहा गया होता कि भाई A left after two days, A ने केवल दो दिन काम किया है, है ना, और बाकी बचा हुआ काम बी ने किया, है ना, ए ने दो दिन काम किया, बी ने बचा हुआ काम किया, राइट। तो आप मुझे एक बात बताओ कि इस केस में वर्क डन बाई ए कितना होगा? तो टोटल काम तीस यूनिट है, ए ने सिर्फ दो दिन काम किया है, तो ए ने काम किया होगा तीन इंटू दो, एक दिन में तीन यूनिट करता है तो दो दिन में कितना करेगा? छह यूनिट। ए ने काम किया छह यूनिट, तो बी ने कितना काम किया होगा? तो हम कह सकते हैं कि पूरा काम जो हमारे पास है वो है तीस यूनिट। तीस में से अगर छह यूनिट माइनस कर दूंगा तो बी ने कितने दिन काम किया इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बी ने कितना काम किया उससे फर्क पड़ता है। तो बी ने बचा हुआ काम किया यानी चौबीस यूनिट, है ना। तो अब यही जो पैसा है वो six is to twenty four के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा, यानी वन इज टू फोर के रेशियो में, राइट। तो इस केस में आप एफिशिएंसी के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट नहीं करेंगे, यहां पर एक्चुअल वर्क के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो आप ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल दिमाग में क्लियर कर लो, एफिशिएंसी के रेशियो में हम पैसे को तभी बांटते हैं जब दोनों ने इक्वल टाइम के लिए काम किया होता है, है ना, दोनों ने मिलकर पूरा काम किया होता है, end to end equal time है, तो हम एफिशिएंसी के रेशियो में डिवाइड कर सकते हैं। लेकिन अगर वहां पर कुछ इधर उधर की कंडीशन दे दी है ना कि ए ने सिर्फ दो दिन काम किया, बी ने रिमेनिंग काम किया, तब हमें वर्क डन निकालना पड़ेगा और वर्क डन के रेशियो में ही पैसे को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, है ना, because actual concept तो ये है। अब हम कुछ सवाल देखते हैं और कॉन्सेप्ट को अप्लाई कैसे करना है वो सीखते हैं। देखो जरा, पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, A B C sign a contract to finish a certain piece of work for eleven hundred. ग्यारह सौ रुपए में ये काम पूरा करेंगे, है ना। ए बी सी को कुल मिलाकर अमाउंट कितना मिलेगा? ग्यारह सौ रुपए। A and B working together finished seven by eleven part of the work, remaining part of the work done by C alone. Find the share of C. C का शेयर हमें बताना है। तो आप ये देखो कि ए और बी ने अगर सेवन बाई इलेवन काम किया तो बी ने, सी ने कितना फ्रैक्शन काम किया? One minus seven by eleven, है ना। कितने कितने दिन इन्होंने काम किया है इससे फर्क नहीं पड़ता, कितना काम किया उससे फर्क पड़ता है। तो one minus seven by eleven कितना हो गया? फोर बाई इलेवन, राइट। तो मतलब work done by C is four by eleven. तो अगर उसने पूरे काम का चार बटा ग्यारह हिस्सा कंप्लीट किया है तो उसे अमाउंट भी पूरे का चार बटा ग्यारह मिलेगा। तो पूरा अमाउंट कितना है? ग्यारह सौ। तो ग्यारह सौ का चार बटा ग्यारह हम निकालेंगे तो कितना आएगा?
चार सौ रुपए। तो इसको अमाउंट मिलेगा कितना? चार सौ रुपए। डन। तो share of C is four hundred. आगे देखो, एक बेसिक सवाल था। A B C can do the work in eight, ten and fifteen days. They started working together and received one zero five zero after completion of the work. Find the share of A. अब यहाँ पर आप गौर से देखें तो तीनों ने इक्वल टाइम के लिए काम किया, मतलब शुरुआत से एंड तक तीनों लगे रहे काम पर, है ना। तो तीनों का टाइम इक्वल है। तो जब टाइम इक्वल है तो हम क्या करते हैं, कैपेसिटी के रेशियो में ही पैसे को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो एबीसी के टाइम का रेशियो क्या है, eight days, ten days and fifteen days, ये इनके टाइम का रेशियो है। तो इनकी कैपेसिटी का रेशियो क्या होगा, one by eight, one by ten, one by fifteen, right. तो एट और फिफ्टीन और टेन का एलसीएम कितना हो गया, वन ट्वेंटी। वन ट्वेंटी से मैंने मल्टीप्लाई किया तो ये आया फिफ्टीन, ये आ गया ट्वेल्व और ये आ गया एट, राइट। तो ए को कितना अमाउंट मिलेगा, फिफ्टीन बाई टोटल, टोटल कितना हो गया इनका thirty five, fifteen by thirty five into total amount one zero five zero. तो ये इससे गया तीस बार, तीस इंटू पंद्रह कितना हो गया, चार सौ पचास रुपए। तो शेयर ऑफ ए हमें निकालना था जो कि कितना होगा, फोर फिफ्टी रुपीज। क्लियर है सभी को? चलो और देखो आगे। Two men one women can complete a work in fourteen days, four women and two men can complete that work in eight days. सवाल ऐसे भी पूछा जा सकता है, if a man gets nine hundred rupees for five days, how much will a women get per day. एक दिन में मैन को कितना मिलता है, एक सौ अस्सी रुपए। भाई मैन को पांच दिन में अगर इतना मिलता है तो एक दिन में कितना मिलेगा, nine hundred upon five, so we can say one eighty rupees. तो एक मैन एक दिन में एक सौ अस्सी कमाता है, तो विमेन कितना कमाएगी एक दिन में? तो it depends on their capacities, है ना, क्योंकि एक दिन में जितना वो काम कर रहे हैं वही उतना ही अमाउंट मिलेगा, राइट। जो ज्यादा काम करेगा उसको ज्यादा अमाउंट मिलेगा, कम काम करेगा कम अमाउंट मिलेगा। तो हम ये कह सकते हैं, देखो two man one women, two man plus one women काम को मिलकर कर सकते हैं कितने दिन में, फोर्टीन डेज में। तो ये हो गया total work and that is equal to second case में क्या है, फोर विमेन एंड टू मैन, यानी two man plus four women इसी काम को कर सकते हैं कितने दिन में, एट डेज में, राइट। तो ये टोटल वर्क बराबर टोटल वर्क का, मैं यहां से मैन विमेन की एफिशिएंसी का रेशियो निकालूंगा। तो आप रेशियो देखो जरा कितना आएगा, दो से गए सात बार, दो से गए चार बार, तो हम कह सकते हैं this is, uh, fourteen M plus seven W बराबर eight M plus sixteen W, right. Fourteen minus eight यानी six M equals to sixteen minus seven यानी इलेवन डब्ल्यू, यानी मैन और विमेन की कैपेसिटी का जो रेशियो है इलेवन बाई सिक्स है। तो काम पर डे की बात हो रही है यहाँ पर, पर डे एक दिन की, तो यानी टाइम फिक्स है, दोनों के एक एक दिन का अमाउंट लेना है ना, एक एक दिन मतलब दोनों के लिए टाइम फिक्स है एक एक दिन। तो अगर टाइम फिक्स हो गया तो कैपेसिटी के रेशियो में ही अमाउंट मिलेगा, राइट। तो हमसे यहाँ पर कहा गया है एक मैन को काम, काम करने पर नौ सौ रुपए मिलते हैं पांच दिन के, है ना, नौ सौ रुपए पांच दिन के मिलते हैं।
हम फिर से एक बार चेक कर लेते हैं। Two men one women can complete the work in 14 days and two men and four women can complete the same work in 8 days. दो से सात बार कैंसिल हो गया, दो से चार बार, सेवन टू ज़ा fourteen plus seven W, this is eight M plus sixteen W. So हम कह सकते हैं this is six M equals to six M equals to this is nine W, ठीक है, दिस इज नाइन डब्ल्यू। सोलह में से सात गया तो नौ बचेगा। सो दिस रेशियो मैन और विमेन का जो रेशियो आएगा वो कितना मिलेगा, आएगा नाइन बाई सिक्स। अब आप ये देखो कि मैन को कितना मिल रहा है, एक सौ अस्सी रुपए, मतलब नौ यूनिट की वैल्यू एक सौ अस्सी हो गई, जो कि इसका बीस गुना है। तो इसका भी बीस गुना कर दो, कितना हो गया, विमेन को एक दिन में कितना मिलेगा, एक सौ बीस रुपए। यस, एक सौ बीस, one twenty is right answer. Clear है बात, सभी को समझ में आया कॉन्सेप्ट? आगे बढ़ो, नेक्स्ट क्वेश्चन। सवाल हमसे कहता है A can do a work in 15 days and B can complete the work in 20 days. C can complete the same work in 30 days. If all three start together and C leaves after few days, C कुछ दिन बाद छोड़कर चला गया, कितने दिन बाद ये हमें नहीं पता। A and B complete the remaining work, बाकी बचा हुआ काम A and B ने किया। Total amount paid for this work is 18,000 and B gets 6,000 more than C. B को 6,000 ज्यादा मिलता है C से। Then in how many days work will be completed? अब सवाल देखो ट्रिकी है थोड़ा सा, है ना, उतना आसान नहीं है। तो जरा देखते हैं। देखो ए काम को कर सकता है पंद्रह दिन में, ए पंद्रह दिन में कर सकता है, बी काम को कर सकता है कितने दिन में, बीस दिन में, और सी इसी काम को कर सकता है कितने दिन में, तीस दिन में। ठीक है, अगर हम इनका एलसीएम ले लें तो एलसीएम आ जाएगा साठ यूनिट। ठीक है, तो ए की कैपेसिटी कितनी आ गई, सिक्सटी बाई फिफ्टीन यानी फोर, बी की कैपेसिटी आ जाती है सिक्सटी बाई ट्वेंटी यानी कि थ्री, और सी की कैपेसिटी आ जाती है सिक्सटी बाई थर्टी यानी two units per day, right. All three started together, C कुछ दिन बाद छोड़कर चला गया एंड बी एंड ए ने काम कंप्लीट किया, है ना। अच्छा, टोटल अमाउंट जो मिला, टोटल अमाउंट जो है अठारह हजार मिल रहा है और बी को छह हजार ज्यादा मिला है सी से, है ना। तो मैं ये कह सकता हूं कि work done by B minus work done by C upon total work. What is total work? 60 units, हम ये कह सकते हैं। एंड जो Work डन है उसी के प्रोपोर्शन में अमाउंट मिलते हैं, यानी बी और सी के Work डन का जो डिफरेंस है वो 6000 के इक्विवेलेंट है, मतलब 6000 अमाउंट के इक्विवेलेंट है। और जो टोटल Work है वो कितने अमाउंट के इक्विवेलेंट है, 18000 अमाउंट के इक्विवेलेंट है। कैन आई से दैट, है ना। तो बी और सी का डिफरेंस अपॉन टोटल Work बराबर 6000 अपॉन 18000। यस, ये चीज ध्यान से देखें आप। तो इससे गया ये तीन बार, तीन से गया ये 20 बार, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि Work done by B minus Work done by C equals to 20 units.
यस, 20 यूनिट्स। बी और सी ने जो काम किया है उसका डिफरेंस जो है 20 यूनिट है। ये इस स्टेटमेंट से निकल कर आता है, है ना। अब पहले स्टेटमेंट से क्या आएगा, तीनों ने काम स्टार्ट किया एक साथ, है ना, तो कुछ काम ए ने किया, work done by A, plus कुछ काम बी ने किया, work done by B, plus कुछ काम सी ने किया, work डन बाई सी, और तीनों ने मिलकर कितना काम किया होगा, 60 यूनिट, है ना। हम कह सकते हैं तीनों ने मिलकर कितना काम किया, 60 यूनिट। अच्छा, ए और बी ने तो एंड तक काम किया, लेट सपोज काम एन डेज में पूरा होता है, हमें नहीं पता काम कितने दिन में पूरा हुआ, काम एन डेज में पूरा हुआ, ठीक है। C leaves after few days, C कुछ दिन बाद चला गया, मतलब ए और बी ने तो पूरे एन डेज तक काम किया ना, तो ए और बी चार प्लस तीन सात के रेट से काम करेंगे मिलकर, और इन्होंने 7 के रेट से पूरे एन डेज काम किया, 7 के रेट से पूरे एन डेज काम किया, प्लस सी ने कितने दिन काम किया हमें नहीं पता, बिकॉज सी कुछ दिन बाद चला गया, लेट सपोज वो एम डेज बाद चला गया, तो सी ने केवल एम डेज काम किया 2 के रेट से, तो टू इंटू एम हम ये कह सकते हैं, and that is equal to 60, है ना। अच्छा, work done by B is how much, B 3 के रेट से काम करता है, बी का कंट्रीब्यूशन कितने दिन तक रहता है, पूरे एन डेज तक, तो 3 के रेट से एन डेज तक काम करेगा, मतलब थ्री इंटू एन, ये इसका कंट्रीब्यूशन है, टोटल वर्क डन है। और सी ने एम डेज काम किया, मतलब टू इंटू एम इतना काम किया सी ने, and that is equal to what, 20, है ना। तो हम क्या कर सकते हैं, इन दोनों को ऐड कर देंगे, दोनों को ऐड करेंगे तो टू एम से टू एम कैंसिल हो जाएगा, तो हमें क्या मिलेगा, टेन एन, टेन एन बराबर एट्टी, टेन एन, इन दोनों को ऐड करने पर हमें क्या मिल रहा है, seven plus three ten N बराबर एट्टी। सो एन की वैल्यू कितनी आ गई, 8। तो काम कितने दिन में पूरा हुआ, 8 डेज में। ये मेरा आंसर है, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था एकदम, जिसको work and wages ढंग से आता है वही इस सवाल को कर सकता है। आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A B C working alone can do the work in 15, 20 and 30 days respectively. Okay, they started the work, C left after working for 4 days, A left 1 day before the completion of the work. Out of the total wages of 6000, find the share of each one. हर एक को कितना कितना मिलेगा, तो देखो 15, 20 और 30 है ना, 15, 20 और 30, एलसीएम ले लेते हैं इनका 60। तो ए की कैपेसिटी कितनी हो गई 4, बी की कितनी हो गई 3 और सी की कैपेसिटी कितनी हो गई 2। तो ए बी सी की कैपेसिटी हमें मिल गई। They started working together, C left after working for 4 days, मतलब सी ने कितना काम किया होगा, केवल 4 दिन। मैं ये कह सकता हूं कि work done by A plus work done by B plus work done by C, ये तीनों मिलकर कितना काम कर रहे हैं, 60 यूनिट्स, राइट, टोटल वर्क। तो ए ने कितना काम किया, ए ने कितने दिन काम किया, तो बोला A left 1 day before the completion of the work, A एक दिन पहले चला गया, मतलब ए 4 के रेट से काम करेगा एन माइनस वन डेज तक, है ना। अगर काम एन डेज में पूरा हो रहा है तो इसने एन माइनस वन डेज काम किया, राइट। अच्छा, बी ने कितना काम किया, बी तो कभी गया ही नहीं, तो बी ने पूरे एन डेज काम किया, तो बी जो है तीन के रेट से काम करेगा पूरे एन डेज। और सी कितने दिन बाद चला गया, चार दिन बाद, मतलब सी ने सिर्फ चार दिन काम किया है दो के रेट से, तो टू इंटू फोर सी ने इतना काम किया बराबर साठ यूनिट, राइट। तो हम ये कह सकते हैं ऐसे सेवन एन बराबर कितना आ जाएगा, four n plus three n, seven n, ये हो गया minus four, minus four plus eight is what, plus four, plus four उधर जाएगा फिफ्टी सिक्स, तो एन की वैल्यू आ जाएगी भाई एट। जब एन की वैल्यू एट आ गई तो मैं वर्क डन बाई ये देखो हमें यहाँ पर मैटर कर रहा है इन दोनों ने काम, इन तीनों ने काम कितना कितना किया, उसी रेशियो में पैसा डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो वर्क डन बाई ए कितना है, four into N minus one, यानी four into seven, right. Work done by B कितना है, थ्री इंटू एन, यानी थ्री इंटू एट, और वर्क डन बाई सी तो हमें पता है चार इंटू दो आठ यूनिट, राइट। तो ये रेशियो हो गया इनका, दो बार गया, चार से गया दो बार, यानी seven is to six is to two के रेशियो में हमें टोटल अमाउंट को डिस्ट्रीब्यूट करना है, राइट। तो सात और छह तेरह, तेरह प्लस दो पंद्रह, पंद्रह यूनिट की वैल्यू हो गई छह हजार रुपए। तो एक यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई चार सौ, तो एक यूनिट की वैल्यू चार सौ हो गई, तो ये हो गया ट्वेंटी एट हंड्रेड, ठीक है। ये कितना हो गया छह इंटू चार चौबीस सौ, और ये कितना हो गया दो इंटू चार आठ सौ। तो दीज आर देयर अमाउंट्स, अट्ठाईस सौ, चौबीस सौ और आठ सौ रुपए। क्लियर। चलिए तो हमें निकालना है work done. A B C sign a contract to finish a certain piece of work for eighty five hundred, पिचासी सौ रुपए में इन्हें काम पूरा करना है, तीनों को कुल मिलाकर मिलेगा पिचासी सौ। A and B thirteen by seventeen part of the total work करते हैं, B and C nine by seventeen part of total work करते हैं। लीस्ट पेड वर्कर जो होगा उसका जो है शेयर कितना होगा, तो जरा ध्यान से देखें। देखो तेरह बटा सत्रह करना और नौ बटा सत्रह करना है, तो मैंने मान लिया कि पूरा काम जो है सत्रह यूनिट है, मतलब ए बी सी ने मिलकर कितना काम किया सत्रह यूनिट, मैंने ये मान लिया। तो ए एंड बी ने मिलकर कितना काम किया इसमें से तेरह यूनिट, तेरह बटा सत्रह इसका कितना होगा तेरह यूनिट होगा। और बी और सी ने मिलकर नौ बटा सत्रह किया इसका, तो नौ बटा सत्रह इसका निकालोगे नाइन बाई सेवनटीन इसका कितना आएगा नाइन यूनिट, राइट। तो इससे मुझे पता चलेगा, देखो ए प्लस बी अगर थर्टीन है तो सी कितना हो जाएगा सेवनटीन माइनस थर्टीन यानी फोर। अच्छा बी प्लस सी नाइन है तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी सेवनटीन माइनस नाइन यानी कि एट, ठीक है। तो बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी आठ और चार बारह, बारह माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा पांच। तो who will be the least paid worker, जिसने सबसे कम काम किया, सबसे कम काम किसने किया है यहाँ पर सी ने किया है, तो सी ने किया चार बटा सत्रह यूनिट, सत्रह में से चार यूनिट काम इसने किया है तो उतना ही इसको अमाउंट मिलेगा। अमाउंट कितना है पिचासी सौ रुपए, तो इससे गया ये पांच सौ बार, पांच सौ इंटू चार दो हजार रुपए। तो लीस्ट पेड वर्कर है सी, और इसने जो काम किया उसके अकॉर्डिंग इसको अमाउंट मिलेगा दो हजार रुपए। क्लियर। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें।
देखो, A can finish a certain piece of work in 16 days, B can do the same work in 20 days. A started working alone and left after 12 days. A ने अकेले काम स्टार्ट किया और 12 दिन बाद ये काम को छोड़कर चला गया। Rest work is completed by B alone. ठीक है, तो ए और बी का शेयर बताना है 2000 रुपए में से, तो 16 और 20, 16 और 20, इनका एलसीएम क्या है 80। तो ए की कैपेसिटी कितनी हो गई 5 और बी की कैपेसिटी कितनी हो जाती है 80 अपॉन 20 यानी कि 4। ए और बी की कैपेसिटी हमें मिल गई। ठीक है, अब ये ध्यान से देखो कितने दिन में काम कंप्लीट हुआ ये मुझे निकालने से कोई मतलब नहीं है, मुझे मतलब इस बात से कि किस किस ने कितना कितना काम किया। तो आप ये देखो कि Work डन बाय ए और Work डन बाय बी कितना कितना होगा। आप देखो मुझे सीधे सीधे दिया गया है कि ए ने काम स्टार्ट किया एंड वो 12 दिन तक काम उसको करता है, 12 दिन बाद वो चला जाता है। मतलब ए ने कितना काम किया होगा, फाइव इंटू ट्वेल्व, यानी ए ने काम किया 60 unit. Can I say that? A ने काम किया 60 यूनिट, तो बी ने कितना काम किया होगा, 80 माइनस 60 यानी 20 यूनिट। तो मतलब जो पैसा है वो थ्री टू वन के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, राइट। आप ये निकालने मत लग जाना कि किस किस ने कितने कितने दिन में काम, मतलब कितने दिन में काम पूरा हुआ है ना, उससे मुझे मतलब नहीं है, मुझे Work डन का रेशियो चाहिए। तो that is three to one. तो थ्री टू वन के रेशियो में अगर 2000 को हम स्प्लिट करेंगे तो ये आ जाएगा 1500, वही आ जाएगा 500। तो ए का शेयर 1500 और बी का शेयर 500 रुपए। डन। नेक्स्ट देखो, A can do a piece of work in 20 days, B is 50% less efficient than A. They work together for 10 days, मिलकर ये 10 दिन काम करते हैं। Rest work is done by C in 5 days, बाकी बचा हुआ काम C करता है 5 दिन में। ठीक है, so they get 5050 for the whole work, then what is the share of C? अब आप ये यहाँ पर सोच सकते हैं कि सर C की कैपेसिटी क्या है वो हमें निकालनी पड़ेगी, है ना, लेकिन नहीं, कैपेसिटी से मतलब नहीं है, हमें मतलब है कि C ने काम कितना किया टोटल में से, उतने ही प्रोपोर्शन में उसे पैसा मिलेगा। तो देखो ए 20 डेज में काम पूरा करता है और ए और बी की कैपेसिटी का रेशियो क्या है, देखो A is B is 50% less efficient than A, तो बी और ए की कैपेसिटी का रेशियो टू इज टू वन है, है ना, बी और ए की कैपेसिटी का रेशियो टू इज टू वन है। तो हम ये कह सकते हैं कि ए 20 दिन में काम पूरा कर रहा है, यानी जो Work हो गया मेरे पास वो कितना हो गया, टोटल Work 2 के रेट से काम करेगा 20 दिन में, तो टू इंटू ट्वेंटी यानी कि Work हो गया 40 यूनिट्स, है ना, काम मेरे पास जो है वो 40 यूनिट का काम है। This is Work done, right. They work together for 10 days and rest work is done by C alone. अच्छा, ये 10 दिन काम करते हैं, तो आप मुझे बताओ कि Work done by A plus B, Work done by A plus B, है ना, Work done by A and Work done by B ऐसे लिख दें, and work done by C. आप मुझे एक बात बताओ कि ए एंड बी मिलकर कितना काम करेंगे पांच दिन में, सॉरी दस दिन में। दस दिन में देखो एक दिन में मिलकर करेंगे तीन यूनिट, तो दस दिन में कितना करेंगे तीस यूनिट, है तीस यूनिट कह सकते हैं ना। अब सी ने बाकी बचा हुआ काम कितने दिन में किया उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा, मुझे फर्क पड़ता है इस बात से कि सी ने काम कितना किया। तो अगर ये पांच दिन की जगह नहीं भी दिया गया होता पांच दिन, तो मुझे इससे कोई फर्क नहीं है, राइट। मैं वैसे भी निकाल सकता हूं कि सी ने कितना काम किया। तो टोटल काम अगर चालीस यूनिट है, उसमें से दस तीस यूनिट इन्होंने किया है, तो सी ने दस यूनिट किया ना, तो सी ने पूरे काम का वन फोर्थ किया है ना। चालीस में से दस यूनिट अगर कर रहा है तो पूरे काम का वन फोर्थ काम कर रहा है ना ये, तो वन फोर्थ ही से अमाउंट मिलेगा। तो फाइव जीरो फाइव जीरो का वन फोर्थ हम निकाल देंगे, है ना। कितना आएगा बारह सौ पचास, बारह सौ पचास, पांच हजार का वन फोर्थ कितना हो गया बारह सौ पचास, और इसका हो गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव, तो twelve sixty two point five, ठीक है, ठीक, ये इसको अमाउंट मिलेगा। आगे बढ़ेंगे। Anil can do a work in 30 days and Binu can do the work in 15 days. They work together for 5 days. Rest of the work is done by Chandar. Chandar is 20% more efficient than Anil. If they get 21,000 for the whole work, how should they divide the money? है ना। तो आप ये देखो, अनिल 30 दिन में कर सकता है और बीनू उसी काम को 15 दिन में कर सकता है, तो इनका एलसीएम हो गया 30। तो अनिल की कैपेसिटी कितनी आ गई 1 यूनिट पर डे, और बीनू की कैपेसिटी आ गई 2 यूनिट्स पर डे, राइट। ठीक है यहां तक। अच्छा, इन्होंने 5 दिन काम किया, अब चंदर की कैपेसिटी कितनी है उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, चंदर ने काम कितना किया उससे फर्क पड़ता है। तो आप ये देखो, work done by Anil plus and work done by Binu and work done by Chandan, इसका रेशियो क्या है देखो। तो वर्क डन बाय अनिल कितना होगा, देखो अनिल ने काम किया, देखो दोनों ने मिलकर 5 दिन काम किया है, तो 5 दिन अनिल ने भी किया और 5 दिन बीनू ने भी किया, है ना। तो 5 दिन में ये कितना करेगा, 5 इंटू एक यानी 5 यूनिट, और 5 दिन में ये कितना करेगा, 5 इंटू दो यानी 10 यूनिट। बाकी बचा हुआ कौन काम करेगा, चंदर करेगा। तो चंदर ने कितना काम किया, देखो ये हो गया कितना 15, तो 30 माइनस 15 ये 15 यूनिट ये चंदर ने किया, ठीक है। इसी रेशियो में पैसे को डिस्ट्रीब्यूट कर दो, तो रेशियो क्या है one is to two is to three, है ना। तो one is to two is to three में हम 21,000 को स्प्लिट कर देंगे तो तीनों के शेयर हमें मिल जाएंगे। क्लियर है। चलिए आगे बढ़िए। 24 मैन, तो देखो सवाल इस टाइप के भी आ सकते हैं और ये सवाल थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है अगर आपको एफिशिएंसी का कॉन्सेप्ट नहीं पता तो, है ना। और आपको पता है तो बहुत आ-, आसानी से आप कर सकते हो। साथ में वर्क एंड वेजेस का कॉन्सेप्ट भी पता होना चाहिए। 24 man can earn 10,800 working 6 hours daily in 25 days. How many women can earn double of the previous amount working 4 hours daily in 27 days? It is given that the wages of men and women is in the ratio three is to two. Wages का मतलब है पर डे इनकम, तो अगर इनकी per day income three to two के रेशियो में है तो इससे मैं कंक्लूड कर सकता हूँ कि मैन ज्यादा काम करता है पर डे और विमेन कम काम करती है। मतलब पर डे किया गया काम जिसको हम बोलते हैं इनकी एफिशिएंसी, या पर आवर किया गया काम जो भी है, मतलब जो टाइम की सबसे छोटी यूनिट है आवर्स, तो पर आवर एक घंटे में ये जो काम कर रहे हैं ना उसका भी रेशियो थ्री टू टू है, है ना, उसी रेशियो में पैसा मिलेगा। तो हम कह सकते हैं कि efficiency of man upon efficiency of women, है ना, इसका रेशियो थ्री टू टू होना चाहिए, ठीक है, इससे हम कंक्लूड कर सकते हैं। तो अगर मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूँ तो I will get two times efficiency of man बराबर three times efficiency of women. Yes, बात समझ में आ रही है। अब आप ये समझो कि एफिशिएंसी का जो बेसिक फॉर्मूला है time and work में वो क्या होता है, ये आपको पता होना चाहिए। तो एफिशिएंसी का जो एक्चुअल में फॉर्मूला होता है वो होता है W अपॉन एम डी एच, है ना। W मतलब work, number of man, number of days, number of hours per day, ठीक है। So two times what is efficiency of man, तो मैन ने लेट सपोज, अ, ये कर रहे हैं वन यूनिट काम डेली, टोटल वर्क को मैं वन यूनिट मान लेता हूं, कुछ भी मान लो, है ना, डब्ल्यू मान लो, कुछ भी लिख लो, है ना। और कितने मैन है, ट्वेंटी फोर, कितने दिन में काम को पूरा कर रहे हैं, ट्वेंटी फाइव डेज में, एंड पर डे कितना काम कर रहे हैं, they are doing six hours per day, तो W upon M D H three times. अच्छा, विमेन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बोला है कि they should earn double of the previous amount. Double amount कैसे मिलेगा, जब काम डबल करेंगी, क्योंकि पैसा तभी मिलता है जब आप काम करते हो, जितना ज्यादा काम करते हो उतना ही ज्यादा पैसा मिलता है। तो हम ये कह सकते हैं अगर इन्होंने एक यूनिट काम किया तो इनको कितना करना पड़ेगा, इसका डबल यानी दो यूनिट, है ना। ये बात समझ में आ रही है सभी को। अगर मैन ने एक यूनिट काम किया तो इनको डबल अमाउंट अर्न करना है तो डबल काम करना है, टू यूनिट्स, ठीक है। एंड हाउ मेनी विमेन, तो बोला है कि हाउ मेनी विमेन तो हमें निकालना है, let suppose N number of women into कितने डेज में काम कर रहे हैं, ट्वेंटी सेवन डेज में, एंड पर डे कितना काम कर रहे हैं, फोर आवर्स डेली। तो यहाँ से एन की वैल्यू हम निकाल लेंगे, देखो थोड़ा कैंसिल वैंसिल कर दो इसको, टू से टू कैंसिल हो गया, राइट, थ्री से गया ये nine times, राइट, uh, nine four the thirty six, जो कि सिक्स से कैंसिल हो जाएगा सिक्स टाइम्स, और छह से गया ये चार बार, तो एन की वैल्यू पच्चीस इंटू चार कितना आ गया, सौ आ गई। So how many women are required, hundred, ठीक है, क्लियर है सभी को। चलिए आगे बढ़िए, एक सवाल और करते हैं थोड़ा डिफरेंट टाइप का। ऑल्टरनेट डेज वाले केस में भी वेजेस के सवाल बन सकते हैं, तो हमारा कॉन्सेप्ट हमें क्लियर होना चाहिए भाई। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर तो सवाल चाहे जैसे ही पूछ ले, कॉन्सेप्ट सिर्फ एक ही है कि पैसा is proportional to amount of work. तो हमें हमारा फोकस है वर्क निकालने पर, किस किसने कितना काम किया। तो A can finish a work in ten days, B can finish the same work in fifteen days. अगर हम इनका एलसीएम लेते हैं तो एलसीएम आता है थर्टी, जिससे कि ए की कैपेसिटी आ जाती है थ्री यूनिट्स पर डे और बी की कैपेसिटी आ जाती है two units per day, right.
बोला है कि B started work alone and is assisted by A on every alternate day. मतलब पहले दिन बी अकेला काम करता है और फिर next day B plus A काम करेंगे मिलकर, फिर बी अकेला करेगा, फिर बी प्लस ए काम करेंगे एंड सो ऑन, है ना। इस तरीके से काम चलता रहेगा। तो पहले दिन कितना काम होगा आप ये समझो, पहले दिन दो यूनिट काम होगा, फिर बी प्लस ए मिलकर काम करेंगे तो पाँच यूनिट करेंगे, फिर दो यूनिट, फिर पाँच यूनिट। तो हमारा फोकस इस बात पर नहीं कि काम कितने दिन में पूरा होगा, हमारा फोकस इस बात पर है सिंपल कि काम किस किसने कितना कितना काम किया, राइट। तो आप ये देखो कि दो दिन में कितना काम हो रहा है, seven units, seven units is completed in two days. बात समझ में आ रही है सभी को? सेवन यूनिट्स काम हो रहा है टू डेज में, ठीक है। अब हर दो दिन में किया गया काम फिक्स है, सात यूनिट, सात यूनिट एंड सो ऑन, हर दो दिन में सात यूनिट ही काम होगा, राइट। तो काम पूरा कितना करना है, थर्टी यूनिट्स। तो सेवन का मल्टीपल जो थर्टी से पहले हो ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट कर दो यहाँ पर। ट्वेंटी एट यूनिट्स कितने में होगा, इसका चार गुना किया तो इसका चार गुना भी कर दिया हमने, एट डेज, है ना। अब यहीं पर रुक जाओ और जरा सोचो कि अभी तक वर्क डन बाई ए कितना है और वर्क डन बाई बी कितना है, ए ने कितना किया है इसमें से और बी ने कितना किया है, है ना। तो देखो ए ने कितना काम किया है यहाँ पर, ये समझते हैं। ए हर ऑल्टरनेट डे काम कर रहा है, मतलब अगर आठ दिन काम हुआ है तो ए ने सिर्फ चार दिन काम किया है। चार दिन किस रेट से काम करेगा, तीन के रेट से, यानी बारह। तो ए ने काम किया बारह और बी तो डेली काम कर रहा है ना, तो आठ दिन में हर दिन ये काम करेगा, आठ दिन में दो के रेट से, यानी चौबीस यूनिट, ठीक है। यस, ए ने कितना काम किया, चार दिन काम किया और बी ने आठ दिन काम किया, ठीक है। तो ए ने चार दिन काम किया, लेकिन टोटल हमारा कितना आना चाहिए था, अट्ठाईस। अच्छा ये सोलह आएगा ना, सोलह, ठीक है। तो सोलह प्लस बारह टोटल कितना हो गया, अट्ठाईस यूनिट हो गया, अट्ठाईस यूनिट। अब जो बचा हुआ दो यूनिट है वो कौन करेगा, अगले दिन जिसका नंबर है, अगले दिन किसका नंबर आएगा, फिर से बी का। तो बी अगले दिन दो यूनिट और कर लेगा, है ना। तो बी ने काम किया टोटल अट्ठारह यूनिट और ए ने बारह यूनिट, कुल मिलाकर काम हो गया तीस यूनिट, जो कि होना भी चाहिए था, राइट। तो ए का काम और बी का काम, इसका रेशियो कितना है, twelve is to eighteen, right, twelve is to eighteen यानी टू इज टू थ्री। तो पैसा भी इसी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगा। तो ए का शेयर कितना होगा, two by two plus three, two by five of total amount, two by five of total amount कितना है, आठ सौ, कितना आ जाएगा, चालीस परसेंट इसका, तीन सौ बीस, थ्री ट्वेंटी, राइट, ऑप्शन डी। तो ऑल्टरनेट डेज वाले सवालों में भी हम ये क्वेश्चन एक्सपेक्ट कर सकते हैं, राइट। अब एक सवाल सिर्फ आपके लिए है, ये सवाल आप होमवर्क में ट्राई करेंगे, है ना। अगर आपने पूरा कॉन्सेप्ट सीख लिया है तो आप डेफिनेटली इसको कर सकते हैं और कमेंट करके इसका आंसर जरूर बताएंगे, राइट। ये कॉन्सेप्ट ये आपको कैसा लगा, समझ आया कि नहीं आया, ये सेशन आपको कैसा लगा, ये कमेंट करके जरूर बताइएगा, राइट। आप बताते हैं तो इससे हमको भी मोटिवेशन मिलता है और अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए आपके लिए, ठीक है। तो ये जरूर बताइएगा और अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.